पूरा मामला नर्वल थाने के पाली चोगी का है जहां पर ग्राम गाड़ी निवासी कमलेशाद उस तीस वर्से हैं उनके कहां पारिवारिक लडाई हुई थी जिसके चलते वो एप्लिकेशन देने चोगी में गए थे पर चोगी इंचारज ने यूवक कमलेश को चोगी में बैठा लिया और थाना नर्वल ले गया वहीं दूसरी पार्टी भी पहुँची फिर वहीं थाने में कमलेश से 10,000 रुपे की डिमांड की गई बोला गया अगर नहीं दोगे तो मुकदमा लिक जेल बेज दिया जाएगा ऐसा इमाम लाज एक महिला काया था जिसमें कि महिला से मंदिर में अपने पुत्र के सर पर हाथ रख कर कसम खाने को बोला गया था ये सारी चीद चोगी इंचारज ने कहीं थी पर अभी तक उच्छ अदिकारी उदारा कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है विरो रिपोर्ट आई पीएल आपका मंगलेश यादो कहां के निवाची है क्या मामला हो गया था आपके साथ क्या करना हुई थी स्वोज स्ट अरे अम दूर डाल गया रहाय थी तो अमने दस्तर से गाथ यह जो हमारे रह यह जहा है तो रहाद हुआ है दूनों लोग अमारे बाद घुट गयुझए और मार्कित करने लगी थी और बाद में यहारी माता सृ लिए है तो बचाने हुए उनके बचाने में तुम पुराइनी नहीं देंगी और उसके बाद में जाओ मुंचे देखा थार पर फोड़ देर बाद हमारा भाई आया बचाने चाचा गड़ता रजजन यातों पुत्र राजवेशी नहीं तो अभाव सामने नहीं तो अचाही होने लगी तो उसको सब लोग ने पकड़ लि कर दिया कि लाजवेश रास्ते में जा रहा है तो जब जा रहा था तो रास्ते मों सो भेड़ लिया और दोनों थी लोग मलगां लाखा उसको माने लेगी तो मानने लेगी आपने अप्लीकेशन दी थी कोई कहां पर दी थी चौकी इंचार्ज कौन है समय तो उन्होंने अब लेगा थे आप लुग पर हम्ला होए तो आपको क्यों थाने लेगा थे अचा उस पार्टी में किसको लेगा थे तरस्राइब बूरे यानि अपना ये सब लोग पहुंचे थे वहां वोट को आने पनी हैं यह तो यह सरचार पार लोग थे और हम अकी थे थी हम और अच्छा बंद किसको किया था और उस पार्टी से पार्टी किया थे किस ने लिया था अच्छा इंच चौकिंचार ने कहां पर लिये थे जोकिम लिया या थाने में थाने में अच्छा क्या कहके लिया था तो आपने दे दिया कोई इसकी फोटो वीडियो से आपके पाद आप हो वी आपके तो आपने में आपके प्रहाज कर दो